क्यों जनता ये समझती है कि पुलिस मालिक है और जनता नौकर है? ये मैसेज क्यों गई?
नहीं नहीं, ये गलत है, ये गलत फहमी है। पुलिस तो खिदमत कर रही है, पुलिस सर्विस प्रोवाइडर है, पुलिस सर्वेंट है, हम सब जो है पब्लिक सर्वेंट्स हैं। मैं लोगों से ये कहना चाहता हूं कि अगर उनको ऐसा लगता है कि पैसे दिए बगैर कोई काम नहीं होता है, तो इस गलतफहमी से आप बाहर आ जाइए। किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस में आपको कोई घूस, कोई ब्राइब देने की जरूरत नहीं है। स्पेशली पुलिस के दफ्तरों में, पुलिस थानों में, पुलिस चौकियों में अगर कोई आपसे ऐसी चीज का डिमांड करता है, हमारा नंबर अवेलेबल है, हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स अवेलेबल है, आप उसको रिपोर्ट कीजिए। माध्यम से मैं बारामूला के सारे रहवासियों को यही कहना चाहूँगा कि 26 जनवरी हमारा नेशनल फेस्टिवल आ रहा है, उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए। जो कोई अफसर, जो कोई मुलाजिम, गवर्नमेंट एम्प्लॉय किसी भी तरीके की करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व होगा, उस पर कार्रवाई की जाएगी। यही मैं लोगों से कहना चाहूँगा कि मेहरबानी करके इस गलतफहमी से बाहर निकले कि पुलिस कोई एक फोर्स है, पुलिस कोई एक जो है सख्ती करने वाली एक कोई इंस्टीट्यूशन है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम आपकी खिदमत के लिए है। अब जो है कश्मीर ही मेरा एक मानिए घर बन चुका है। हिंदुस्तान एक गुलदस्ते की तरह है।
जी सर।
जहाँ पे बहुत सारे फूल जो है इकट्ठा होकर एक खूबसूरत गुलदस्ता बना है और हर फूल की अपनी खुशबू है, हर फूल की अपनी खूबसूरती है, अपना रंग है। और जब इतने सारे रंग इकट्ठा हो जाते हैं तभी गुलदस्ता शानदार और खूबसूरत लगता है। पुलिस और अवाम में दूरी पैदा करना ये एक साजिश है हमारे दुश्मनों की। देखिए, हमने ये वर्दी पहनी है किसी को डराने के लिए नहीं। हमसे वही डरता है जिसके मन में खोट हो, जो अपराधी है, जिसने कोई गलत काम किया हुआ है, और उसको डरना भी चाहिए। लेकिन आम जनता के लिए हमने ये वर्दी पहनी है उनकी हिफाजत के लिए। तो online grievances and online complaint का सिस्टम is in place. हम चाहते हैं कि लोग और बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा ले, ताकि दूर दराज के लोगों को ज़्यादा ट्रैवल करके दफ्तरों में आना ना पड़े, वो एक at a click of a button जो है अपनी कंप्लेंट को दर्ज करा सकते हैं। आपने कहा महाराष्ट्र के लोग बड़े खुला मिजाज के हैं, दरिया दिल है। हिंदुस्तान के हर कोने के जो बाशिंदे हैं उन सब में कोई ना कोई खूबी है और हमें सबसे अच्छाई सीखनी है, सबकी अच्छी चीज़ों को अपने आप में जो है आत्मसात करना है। जैसे कश्मीर की जो खूबियाँ है, मेहमान दिली है, मेहमान नवाजी है, दिल खुलास यहाँ के लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं। ये हर बंदे में कोई ना कोई जो है खूबसूरती है और मुझे लगता है कि हर बंदे से हमें कुछ ना कुछ सीखने की ज़रूरत है, यही कहूँ।
जी सर।
ये एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है कि लोग पुलिस से डरते हैं। हाँ, पुलिस का एक रोल है जो जिस जब कहीं पे कुछ गलत हो रहा हो वहां पे सख्ती पेश आना, कानून का इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंटेशन करना और लोगों को जस्टिस दिलाना, न्याय दिलाना, ये पुलिस का काम है और उसमें हमें बहुत बार जो है सख्त कदम उठाने पड़ते हैं और किसी ना किसी को तो ये काम करना पड़ता है। अगर कोई चोर, कोई गुंडा लोगों को परेशान कर रहा है तो उसके गिरेबान में हाथ डालकर उसको हवालात में डालना और कोर्ट के सामने पेश करना, ये हमारा फर्ज है और वो हम करते रहेंगे। मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहता हूं कि हमसे डरने की जरूरत नहीं है, हम आपका हिस्सा है और आपकी सुरक्षा के लिए, आपकी मदद के लिए हमने ये वर्दी पहनी हुई है। हमने हल्फ उठाया हुआ है कि पहले अगर हमारी जान पे भी आप बने, लेकिन हम पहले अपने फर्ज को निभाएंगे। लिहाजा ये बिल्कुल एक गलत नोशन है कि पुलिस सख्ती कर रही है, पुलिस जी किसी तरीके से लोगों को परेशान कर रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप उन लोगों से पूछिए जिनको रात को दो बजे तीन बजे पुलिस वाला अगर सामने रोड पे दिखता है, उनको सेफ्टी महसूस होती है। कोई औरत जा रही होती है, अगर रोड पे पुलिस वाला खड़ा दिखता है अंधेरे में, उसको एक सेफ फीलिंग आती है कि मैं यहाँ से आराम से गुजर सकती हूँ, कोई मेरी हिफाजत करने के लिए यहाँ खड़ा है। लिहाजा public should come to us, हमारे पास वो आए, और कोई अगर बीच में हमारे और पब्लिक के बीच में आने की कोशिश करता है और माहौल को खराब करने की कोशिश करता है तो उसको आड़े हाथ लेना कैसे, वो हमें आता है।
और।